हम लोग अभी तिलैया डैम को क्रॉस कर रहे हैं।
खर्चा नहीं कर रहे लेकिन हमको बहुत दुखी हो रहा है।
रहता इधर पटना में।
हम लोग इस ट्रेन के फर्स्ट स्टॉपेज यानी कि गया जंक्शन पे पहुंच चुके हैं और यहाँ जो है
सिस्टम है आपका, उसका आप ज्वाइंट बना देते हैं 2-3 लोगों के बीच।
तो यही होने वाला है आज का breakfast. So good morning everyone, कैसे हो आप सभी? I hope you all are well and doing great. दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता ही होगा, कल यानी कि 27 जून 2023 को अपने देश में टोटल 5 vande bharat लॉन्च हुई है, जिसका इनॉग्रल जर्नी कल था। बट उसमें बहुत सारे ब्लॉगर जो है उस जर्नी को कवर किए हैं और आज जो है डेट ऑफ जर्नी है 28 जून 2023 और आज मैं कवर करने वाला हूं अपनी बिहार की पहली vande bharat Patna Ranchi Vande Bharat express, जिसका ट्रेन नंबर है 22349, जो कि पटना से 7 o'clock में रांची को निकलने वाली है। सो अभी अपनी ट्रेन 8 नंबर प्लेटफॉर्म पे आ चुकी है, जैसा कि आप लोग देख रहे होंगे। सो चलिए इस वीडियो में आपको सब कुछ बताऊंगा, जैसे कि इसका टोटल फेयर कितना है, इसमें आपको क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलता है, ब्रेकफास्ट मिलेगा या लंच मिलेगा, इसमें आपको क्या कुछ देखने को मिलेगा। सो चलिए जर्नी को कंटिन्यू करते हैं, पूरे ब्लॉग में बने रहिएगा। सो चलिए अब इसके अंदर चलते हैं और आप लोगों को इस ट्रेन का इंटीरियर दिखाते हैं। भाई साहब क्या सही लगती है यार, प्लेटफॉर्म पे खड़ी है ट्रेन। तो चलिए जल्दी से अंदर चलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं इस ट्रेन का इंटीरियर। इसमें सभी ऑटोमेटिक डोर्स लगे हुए हैं। ये है इस ट्रेन का चेयर का, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। इसमें 3x2 का सीटिंग दिया हुआ है। इधर में एक डिस्प्ले लगा हुआ है जिस पे आपको शो होगा कि नेक्स्ट स्टॉपेज कौन सी आने वाली है एंड इसका स्पीड क्या है, और यहाँ पे भी। सो चलिए अब आपको इसके एग्जीक्यूटिव क्लास में लेके चलते हैं और आपको उसका।
ये देखिए,
पैसा बोलो दे तो पैसा ना दे पैसा। मनीष भाई, मनीष भाई।
और अभी हम इसके एग्जीक्यूटिव क्लास में आ चुके हैं। इसमें सिर्फ 2x2 का सीटिंग कैपेसिटी दिया हुआ है। इसमें भी सेम ही है, बस इसमें थोड़ा सा स्पेस ज़्यादा दिया हुआ है, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। बाकी आप लोग देख लो। और ये रही अपनी कोच C2, जिसमें अपने को सीट मिला है 54 विंडो साइड। तो चलिए लगेज वगैरह रखते हैं और अभी बाहर निकलते हैं। और ये जो ट्रेन है एक मिनी vande bharat express है। इसमें टोटल 7 चेयर कार के कोचेज हैं एंड 1 एग्जीक्यूटिव क्लास। ये है अपनी सीट। अभी हम अपनी सीट पे आ चुके हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको इसके इंटीरियर के बारे में बताते हैं, क्या कुछ है चेयर कार में, आपको कैसा सीटिंग कैपेसिटी देखने को मिलेगा, कितना। और ये देखिए आप लोग, नीचे में लेग स्पेस ठीक ठाक दिया गया है। यहाँ पे एक फुट रेस्ट, नीचे में वाटर बोतल होल्डर, और यहाँ पे एक ट्रे टेबल दिया गया है। और आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे दिया गया है चार्जिंग सॉकेट, 2 सीट 2 चार्जिंग सॉकेट। आप USB cable charge लगा के भी चार्ज कर सकते हैं। और इधर में दिया गया है, इसको आप प्रेस करके सीट को अपना बेंड कर सकते हैं। और ऊपर में टच लाइट, जो कि ब्लॉगिंग के लिए बहुत बेस्ट है भाई। अभी ट्रेन स्टार्ट भी नहीं हुई और सभी को पेपर दिया जा रहा है। ये देखिए, दैनिक भास्कर एक पेपर दिया गया है। फिलहाल तो अभी इसको नहीं पढ़ने वाले हैं, ये ऐसे ही रहेगा। ट्रेन जो है पूरी तरीके से पैक हो चुकी है। एक बात बताऊं, मैंने जब टिकट बुक करा था ना, तो गलती से मेरे से जो है ना हड़बड़ में एक्साइटमेंट इतना ज़्यादा था कि मैंने नो फूड सेलेक्ट किया हुआ था पहले से, और उसी पे मेरा बुकिंग हो गया। बाकी देखते हैं, इसमें नो फूड सेलेक्ट किया हूँ मैं। मुझे कैटरिंग चार्जेस देने के बाद जो भी ब्रेकफास्ट हो या फिर जो भी मील मिलेगा वो मुझे मिलता है कि नहीं, अगर मिलेगा तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। इस ट्रेन में फूड जो है पटना से ही बोर्ड किया जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कोचेस के आगे ही हॉट केस और जो भी होता है डीप फ्रीजर वगैरह सब कुछ दिया गया है। और यहाँ पे ब्रेकफास्ट वगैरह लगाया जा रहा है। जैसे ही ट्रेन निकलेगी सब कुछ सर्व किया जाएगा। ये है पटना जंक्शन के बाहर का नज़ारा, आप लोग देख सकते हैं। बारिश स्टार्ट हो गई है,
ओहो, इसको इस पे क्यों रखे? दरवाजे बंद हो रहे हैं।
बिल्कुल ऑन टाइम पटना जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर 8 से निकल रही है। और ये देखिए बाहर का व्यू, <laughs> सब लोग वीडियो कवर कर रहे हैं। इसका क्रेज ही इतना ज़्यादा है ना दोस्त, क्या ही बताऊं आपको।
इस ट्रेन का पटना से रांची के बीच में टोटल 5 स्टॉपेज हैं। यहाँ से जो है ये ट्रेन पटना जंक्शन से निकलने के बाद फर्स्ट स्टॉपेज इसका गया में है। सो वहाँ पे जो है ये ट्रेन 8:25 में पहुँच जाने वाली है और बीच में इसका कोई स्टॉपेज नहीं है। अभी अपने ट्रेन को निकले हुए 25 मिनट्स हुए हैं और सभी को वाटर बोतल दिया जा रहा है। सो अभी हम लोगों को कॉफ़ी के लिए ये दिया गया है एंड एक बिस्किट। तो चलिए सबसे पहले कॉफ़ी बनाते हैं। अरे बन चुका है अपना मस्त एकदम कड़क कॉफ़ी। इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। तो अभी मैं इस ट्रेन के इंडियन स्टाइल वॉशरूम में आ चुका हूं। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं सामने में एक बड़ा सा मिरर लगा हुआ है और इधर में एक दिया हुआ है टॉवेल होल्डर, सॉफ्ट डिस्पेंसर और ये दिया हुआ है प्यारा सा सिंक। इधर में हैंड ड्रायर जो कि ऑटोमेटिक है और इधर में दिया हुआ है, और ये देखिए यहाँ पे फ्लश दिया हुआ है, सब ऑटोमेटिक है, बस टच करो और ऑन। इधर में दिया हुआ है फायर एक्सटिंग्विशर। और बात करें साफ सफाई की, तो साफ सफाई अभी अच्छी है क्योंकि ये ट्रेन जो है अभी नई नई ही चली, आज इसका फर्स्ट डे कमर्शियल रन है भाई, तो साफ सफाई तो होना ही है।
फाइनली हम लोग इस ट्रेन के फर्स्ट स्टॉपेज यानी कि गया जंक्शन पे पहुंच चुके हैं। और यहाँ जो है ये ट्रेन हम लोगों को ऑलमोस्ट 10 मिनट बिफोर पहुंचाई है। और यहाँ पे इस ट्रेन का 10 मिनट का स्टॉपेज है, क्योंकि यहाँ पे जो है इस ट्रेन का जो है डायरेक्शन रिवर्स होता है, क्योंकि इसमें लोकोमोटिव तो है नहीं, तो इसमें डायरेक्शन रिवर्स होगा। और चलिए जब इस ट्रेन का जब यहाँ से डिपार्चर होता है तो आपको डायरेक्ट डिपार्चर पे मिलते हैं। और इधर में प्लेटफॉर्म नंबर 6 से जन शताब्दी एक्सप्रेस निकल रही है एंड बिल्कुल ऑन टाइम अपनी ट्रेन गया जंक्शन से डिपार्ट हो चुकी है। बाहर में देखिए वीडियो बनाने का क्रेज, इस ट्रेन का क्रेज भाई अलग लेवल का है यार। Bye bye Gaya junction. सो अब बात करते हैं इस ट्रेन के रनिंग स्टेटस की और टाइम की। तो ये जो ट्रेन है वीक में 6 डेज यानी कि ट्यूसडे को छोड़कर बाकी सभी दिन रन होने वाली है। और यहाँ पे जो है ये पटना जंक्शन से जो है सुबह 7 बजे निकलेगी और दोपहर को 1 बजे रांची जंक्शन पे पहुंचाएगी। और बात करें उधर से रांची से पटना आने के लिए तो उधर से 4:25 में खुलेगी और रात में आपको 10:20 में पहुंचाएगी। आज इस ट्रेन का फर्स्ट रन है, सो थोड़ा सा ब्रेकफास्ट वगैरह सर्व करने में प्रॉब्लम हो रही है। बाकी I hope कि नेक्स्ट डे से सब कुछ सही हो जाएगा, बिल्कुल ऑन टाइम आपको ब्रेकफास्ट वगैरह सब कुछ सर्व किया जाएगा। ठीक है, सो अभी अपना ब्रेकफास्ट आ चुका है। सो यही होने वाला है आज का ब्रेकफास्ट। कटलेट देखते हैं टेस्ट करके कैसा है। वैसे देखने में तो काफ़ी फ्रेश लग रहा है, वैसे अभी है गर्मा गर्म एकदम।
अब पराठा जो है स्टफ्ड पराठा, उसको टेस्ट करते हैं। ब्रेकफास्ट जो है बिल्कुल गर्मा गर्म है एंड टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा है। इसको मैं आउट ऑफ 10 8 रेटिंग देना चाहूँगा। अगर आप गलती से नो फूड सेलेक्ट कर लिए हैं और आपको अगर ब्रेकफास्ट वगैरह जो भी इसमें मील सर्व किया जाता है अगर लेना है तो आपको मिल जाएगा। उसके लिए आपको जो है कैटरिंग के जो भी चार्जेस होंगे वो आपको पे करने होंगे। और बात करें इसमें ब्रेकफास्ट का तो दो ऑप्शन है, वेज और नॉन वेज। वेज में वही आपको दो स्टफ्ड पराठा, एक कटलेट और एक दही। और बाकी नॉन वेज का बात करें तो नॉन वेज में आपको मिलेगा आपको ब्रेड ऑमलेट और वही वेजेस और बाकी सब कुछ same. And one more tunnel.
Remember to take all your belongings with you. दरवाजे बाईं तरफ खुलते हैं। Doors open on left side.
So अभी अपनी ट्रेन इसकी दूसरे स्टॉपेज कोडरमा जंक्शन पे पहुंची है और यहाँ पे इसका मात्र 2 मिनट का स्टॉपेज है और ये जो है बिल्कुल ऑन टाइम यहाँ पे पहुंची है और इसका डोर जो है ऑटोमेटिक है। तो चलिए जल्दी से अंदर चलते हैं, वरना लॉक हो जाएगा तो इधर ही रह जाएंगे भाई।
के बारे में मुकदमा का स्टेशन हुआ 7 किलोमीटर रेलवे स्टेशन।
All your belongings with you.
Inauguration का नसीब किया है ट्रेन को।
And now we are at Hazaribagh town railway station. यहाँ पे जो है इस ट्रेन का मात्र 2 मिनट का स्टॉपेज है और डोर्स जो है ऑटोमेटिक है, सो बहुत ज़्यादा डर लग रहा है भाई कि कहीं डोर्स जो है क्लोज ना हो जाए। बाकी यहाँ पे जो है आप स्टेशन देखिए किस टाइप का माहौल है। माहौल बहुत अच्छा हो रखा है क्योंकि बारिश हुई है ना।
बात है, मान लीजिए कि कोई सिस्टम खराब हो, उसका आप जॉइंट बता दीजिए दोनों लोगों के बीच में, उसका हाँ, थोड़ा जो तथ्य है वो सामने आ जाएगा किसने क्या किया।
सब इनॉग्रल जर्नी वाला जो सजाया हुआ था, फूल वगैरह सब फेंका हुआ है। और अभी अपनी ट्रेन जो है बरकाकाना रेलवे स्टेशन पहुंची है। यहाँ पे जो ट्रेन है ऑलमोस्ट 13 मिनट डिले है और यहाँ पे भी इस ट्रेन का मात्र 2 मिनट का स्टॉपेज है, सो मैं बाहर नहीं जा रहा। और एक स्टॉपेज के बाद अपनी फाइनल डेस्टिनेशन रांची आ जाएगी।
यह ट्रेन पटना से रांची तक है। This train is from Patna to Ranchi.
Doors open on left side.
तो अभी हम लोगों की ट्रेन पटना से रांची के बीच में जो स्टॉपेज आते हैं उसका लास्ट स्टॉपेज मेसरा में पहुंची है और यहाँ पे इस ट्रेन का मात्र 2 मिनट का स्टॉपेज है। और ये जो ट्रेन है ऑलमोस्ट 15 मिनट डिले चल रही है, पता नहीं रांची जाते जाते कवर कर पाती है या नहीं। और बाकी देख लो यहाँ का व्यू काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे ना हल्की हल्की बूंदी बांदी हो रही है।
12:03 Train departure हो गई है।
Doors are closing.
Mesra
We are approaching our destination, Ranchi. Please remember to take all your belongings with you.
Inauguration का झांकी अभी तक।
पहली बार कैसा अनुभव रहा?
So finally we reached our final destination Ranchi junction है। पीछे आप लोग देख सकते हैं vande bharat लगी हुई है और ये ट्रेन हम लोगों को ऑलमोस्ट 10 मिनट डिले पहुंचाई है। बाकी इससे आप लोगों को इसके पंक्चुअलिटी का पता चल सकता है। हो सकता है फर्स्ट डे है इस वजह से थोड़ा सा डिले हुई हो। I hope कि अगले जर्नी से डिले ना हो। और बात करें जर्नी एक्सपीरियंस की तो जर्नी एक्सपीरियंस ठीक ठाक रहा। इसमें आप लोगों को ब्रेकफास्ट अच्छा मिल जाता है, बस वही है थोड़ा सा स्पीड मेंटेन करे तो और कम समय में हम लोगों को रांची पहुंचा देगी। और बात करें इसके टिकट फेयर का तो इसके लिए आप लोगों को चेयर कार के लिए ऑलमोस्ट 1200 पे करना होगा एंड एग्जीक्यूटिव क्लास के लिए आप लोगों को 2200 रुपीज़ पे करना होगा। तो कैसा लगा आप लोगों को ये ब्लॉग कमेंट करके बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा और मोस्ट इम्पॉर्टेंट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.